आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ उसे C, 52 and option D, 45 तो उन्हों पहले स्रीच को लॉजिक को समझते हैं तो स्रीच क्या दिया है पहला नमबर 7, दूसरा नमबर 12, तीसरा नमबर स्री, 9, 12, 17, 24 and 35 तो मैं पता करना है कि next term क्या होगा तो उन्हों लोग समझते हैं तो पहले term में क्या किया गया है तो 7 plus 2 equal to 9 फिर फिर फिर् वाले term में क्या किया गया 9 plus 3 क्या गया तो यह क्या होगे, 12 फिरि फिरी क्या किया, 12 में 5 जूरा गया और 17 बताया गया 17 बनाया गया, तो मिज़़् क्या देख रहे हैं हम लोग कि पहले वाले term में 2 जूरा गया second वाले term में 3 जोरा गया है third वाले term में 5 जोरा गया है and 17 में कितना जोर के 24 पुरा है 17 में 7 जोर के 24 पुरा है means fourth वाले term में 7 जोरा गया है again 24 में यहाँ पर क्या जोरा गया है 11 तो हम लोग देख सकते हैं यह जो पहले वाले term में 2 2nd वालेटर में 3, 5, 4th वालेटर में 7, 5 वालेटर में 11, तो हम लोग यह बता सकते हैं कि यह जो है 2, 3, 5, 7, 11 यह क्या है? यह है consecutive prime number, तो हम लोग यहां से बता सकते हैं कि हर टर्म में एक consecutive prime number जोरा जा रहा है, तो अगले टर्म में क्या जोरा जाएगा? तो consecutive prime number next क्या होगा? 13, तो हम लोग बोल सकते हैं कि 35 में 13 जोर के next term बनाया जाएगा, तो 35 में 13 जोर हैंगा, तो कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा 48, तो हमारा next term of this series will be 48, तो हमारा कौन सा ओप्सन सरी हो जाएगा? ओप्सन नमबर बी